आप सभी को मेरा नमस्कार और आप सभी का एक बार फिर से हार दिक स्वागत करता हूँ पाट साला डेलवे एक्जाम में सबसे पहले तो कल से यहनी की 17 अगस्ते डेलवे गुरूप D का एक्जाम शुरू हो रहा है जिसका इंतजार 2019 से लेकर बच्चे आज तक कर रहे थे चूटेगी और तीसरी शुटेगी वो साले छह बजे के आसपास चूटेगी क्योंकि तीसरी शुट का एक्जाम पांच से साले छह होना है तो मैं यहाँ पर आज आप लोगों के लिए एक बहुत बढ़िया चीज और एक मोटिवेशनल चीज लेकर आया है वो यह है कि जो मैं आज अभी नंबर बताने जा रहा हूं एक्सपेक्टेट नंबर on the basis of 2018 और 16 के गुरूप डी के एक्जाम को लेकर कि उस वक्त जिन बच्चों के सेलेक्शन हुए थे उनके नंबर कितने आये थे हरे केटेगरी में अन्रिजर्व केटेगरी OBC, SC, SD तो इस बार कितने नंबर अगर आपके आएंगे तो आपका सेलेक्शन 100% होगा तो आज का इसी पर आधारित है कि आपकी कितने नंबर आएंगे तो आपका सेलेक्शन 100% होगा जोन वाइस, केटेगरी वाइस, तो चलिए शुरू करते हैं आप सभी का एक वार फिट से स्वागत कर देता हूँ 15 साला रिल वे एक्जाम है, मैं बात कर रहा हूँ अगर मैं zone wise बात करता हूँ तो यहाँ पर मैंने zone और category के number लिख दिये है कि अगर आप इस zone और इस category में है तो आपके number कितने होनी चाहिए कि आपका selection जो होगा वो short short माना जाएगा मतलब 100% selection आपका हो गई होगा अगर आप अजमेर zone से हैं तो इसके लिए अगर मैं cut off की बात करता हूँ देखिए मैं फिर से एक बार आप से लोगों से कह दे रहा हूँ कि यह expected cut off है यह कोई confirm नहीं है आप लोग पढ़े लिखे बच्चे हो अपने भविश्य के प्रती चिंतित हो सभी को पता है और एक्जाम भी अच्छे से देंगे आप लोग यह भी जानते हैं तो expected cut off यह दो चार नमबर आगे पीछे हो सकता है अगर आपके इसके आसपास category wise नमबर रहते हैं तो आपका selection 100% रहेगा और आपको यह भी पता होगा ना कि इस बार raw marks का कोई मतलब नहीं है आपके कितने raw marks आते हैं इसका कोई मतलब नहीं है normalization के बाद आपके number कितने बनते हैं उससे मतलब होगा ठीक है normalization के बाद जो number आपके बनेंगे उससे मतलब होगा raw number का raw marks का इस बार कोई और चित नहीं है तो किसी भी प्रकार के raw number को लेकर आप लोग confusion में मत रहिएगा चलिए शुरू करते हैं अगर आप अजमेर zone में है तो general category में आपको तकरीबन 73 से 74 number लाने होंगे प्लस माइनस 4 number अगर आप OBC category में है तो 70 number आपको चाहिए होंगे अगर आप SC category में है तो 63 और अगर ST category में है तो 60 अच्छा एक मज़े की बात यहाँ पर पहले बता देता हूँ एक board था चंडीगर बोर्ड इसमें भी होगा अगर इस चंडीगर बोर्ड की हम बात करते हैं तो एक मातरी ऐसा board था आररबी का ऐसा जोन था जिसमें SC category का cutoff ST category से कम गया था मैं बात कर रहा हूँ 2018 की वहाँ पर यह तक की बात है तो इस board के विशह में SC ST category की बात भी हम लोग आगे करेंगे अगर मैं अलाबाद जोन की बात करता हूँ जो सबसे dangerous zone में आते हैं अलाबाद बोर्ड जो होता है वो dangerous zone में count किया जाता है क्योंकि यहाँ पर एक vacancy के लिए fight बहुत जादा होती है तो अगर आप यहाँ पर है तो आपको general category के लिए कम से कम 75 number चाहिए होंगे 74.5 लिखा है लेकिन 75 आपको चाहिए होंगे आप मान के चलिएगा OBC category में 69, SC category 62 और ST category का जो cut up होगा वो 50 रहेगा आप अगर general category से ST category की तुलना करें तो पहले यह zone wise सब का vary करेगा इसे अजमेर zone की बात की थी तो 13 number का variation था लेकिन इलावाबाद zone में यह variation बहुत बढ़ जाता है यह लगबग लगबग 24 से 25 number का variation आ जाता है ST category और general category में अगर मैं एहमदाबाद zone की बात करता हूँ तो यह भी railway के हिसाब से देखा जाए तो एक ऐसा zone है जहाँ पर completion अच्छा खासा रहता है लगबग 72 number general category को OBC को 66, SC को 60 और ST category के बच्चों को कम से कम 57 number लाने ही होंगे यह minimum है आप इससे ज़्यादा लेकर आते हैं तो बहुत अच्छा मुझे पता है कि यह पार्चला रिल्वे एक्जाम में पढ़ने वाले सभी बच्चे आप अगर इस बार देखें यह पिछली बार का lowest cutoff का board था मैं इस बार की बात कर रहा हूँ तो इस बार इसमें तकरीबन आपको 62 से 65 number लाने होंगे अच्छा खासा एक जोन होता है जिसमें competition अच्छा होता है तो जनरल केटेगरी 75, OBC 70, SC 63 और ST केटेगरी का cutoff जो रहेगा 58 के आसपास रहेगा दो प्लस दो या चार number प्लस माइनस ठीक है माइनस होने की संभावना है कम है यह प्लस ही जाज रहता है बिलासपुर बोर्ड की बात किया रहा है तो यह भी dangerous zone में आता है यहाँ भी cutoff अच्छा रहता है तो यहाँ पर यह 70 लिखा है इसको आप 73 मान के चलिएगा क्योंकि एक दू नंबर में selection रुखते भी है और होते भी है 73 जनरल केटेगरी OBC, SC और ST केटेगरी के यह नंबर है expected mark जो मैंने कुछ बहुत थोड़ा बहुत अध्यान करके थोड़ा बहुत मतलब बहुत अध्यान करके यह लिखे हैं आपके सामना मैं बात करता हूँ भूमनेशर बोर्ड की तो भूमनेशर बोर्ड भी अच्छा खासा dangerous zone में आता है dangerous zone का मतलब competition अच्छा रहता है जनरल केटेगरी को 74 नंबर, OBC को 69 नंबर, SC केटेगरी 60 नंबर और ST केटेगरी के भच्चों को 5 पर नंबर minimum requirement होगी चंडिगर बोर्ड की बात करते हैं तो चंडिगर बोर्ड में जनरल केटेगरी का cut-off जोगा 75 से 36 हो सकता है 77 तक चला जाए यहाँ पर OBC काटेगरी को 68 अगर मैं SC काटेगरी की बात करता हूँ तो यहाँ पर तकरीबन SC काटेगरी को 63 और अगर ST काटेगरी की बात करते हैं तो तकरीबन यह मान के चलिएगा 57 नमबर इतने नमबर का requirement बनेगा चिन नई बोर्ड चिन्नाई बोर्ड 71 नंबर या 72 नंबर आप इसको कह सकते हैं जनरल केटेगरी के लिए OBC, SC और ST केटेगरी ये नंबर्स लिखे हुए गोरखपूर बोर्ड की बात करते हैं अगर कट आफ कर देखा जाएं ये भी अच्छा खासा बोर्ड है जिसमें भी कॉम्टेशन काफी अच्छा रहता है बहुत सारे बच्चे गोरखपूर जोन से भी फॉर्म बरता है 73, 69, 60, 54 उसके बाद गोहाटी बोर्ड के अगर बात की जाए नौर्थ इस्टन डेलवे में आता है 77, यानि आप देख रहे हो कि अगर ये लिखा है तो कॉम्टेशन अच्छा खासा होगा आप कॉम्टेशन का अंदाजा सिर्फ जनरल कटेगरी के प्रीवेस कटॉप से भी लगा सकते हो, बहुत सिंपल सी बात है OBC, SC और ST आप देख रहे हैं, गुहाटी बोर्ड में जनरल कटेगरी और OBC कटेगरी के नंबर्स में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है यहां मैंने EWS को मेंशन अभी नहीं किया है उसका हमें थोड़ा सा अंदाजा अभी नहीं हो पा रहा था, तो इसलिए मैंने EWS अभी छोड़ा हुआ है, ठीक है अगर मैं कोलकाता जोन की बात करता हूँ, तो ये जोन ऐसा है जो कि इस बार भी ये और अलहाबाद जोन, दो जोन ऐसा है जो इस बार भी हाइस कट आफ यानि कि डेंजरेस रेडी में रहने वाले है अलहाबाद जोन और कुलकाता जोन तो यहाँ पर जनरल कटेगरी के लिए आपको कम से कम 80 से 82 नंबर चाहिए हो OBC और अगर मैं देखू SC कटेगरी तो लगबग समान रहने वाले है यहाँ पर नंबर का डिफरेंस आएगा लेकिन मैंने लिखा नहीं है तो SC कटेगरी का कटओफ OBC से बहुत कम नहीं रहेगा दो या तीन नंबर के आसपास का वेरियेशन आएगा और ST कटेगरी 55 नंबर के आसपास रहने वाली है मुंबई जोन की बात करें तो वेस्टन रेलवे मुंबई और सेंटर रेलवे मुंबई दो इसमें आते हैं जनेल करें की के कटओफ की बात करता हूं यहाँ पर जनेरल करें की के कटओफ की बात कर लेते हैं तो मुंबई जोन का जन्रेल के कटओफ जो होगा वो 67.96 के आसपास रहेगा OBC, SC और ST के ठीटेटेए तो बहुत ज़्यादा फर्क मुंबाई के टेगरी में मुंबाई के रेलवे जोन में नहीं मिलने वाला है क्योंकि यहां पर कॉम्टेशन कम होता है लोग फॉर्म ही कम भरते हैं इसलिए जो नंबर्स के वैरियेशन होते हैं ज़्यादा नहीं दिखते हैं पटना जोन, यह भी एक डेंजरस जोन में आने वाला है और आता ही है क्योंकि बहुत सारे बच्चे बिहार, जारखंट, 36 गड़ के आसपास के जोन के होते हैं पटना जोन से फॉर्म भरते हैं तो यहां पर तकरीबन आपको इस बार का अगर मैं बोलू तो आपको तकरीबन 75 से लेकर 78 के बीच में जनरल केटेगरी का कट ओफ रहेगा इतने नंबर मिनिमाम आपको रिक्वार्मेंट रहेगी 72, 61 और 58 राची बोर्ड एक और खतरनाग जोन है जिसमें कॉंपेशन अच्छा होता है जनरल केटेगरी के अगर बात कर देते हैं 76, 71, OBC, SC 62 और OBC की बात की जाए तो 58 एक बार फिर से बता देते हैं कि यह एक्सपेक्टेड कॉट आफ है यह मैंने 2018 में जो वेकेंसी थी RRC गुरूप डिकी उसकी तरज पर मैं आप लोगों के सामने रग रहा हूँ तो आपको यह तो अंदाजा हो जाए कि मैं इतने नंबर के आसपास रहूँगा इस जोन से और इस कैटेगरी में तो सेलेक्शन शोर्ट होगा 100% होगा फिर से बोलता हूँ रो मार्क्स का इस बार कोई रोल नहीं होने वाला है RRB ने अपनी ओफिशल नोटिस में ये बात कह दी है तो जो नंबर आपके पास आएंगे उसका नॉर्मलाईजेशन होगा एक फॉर्मूला दिया हुआ है चाहोगे आप बोलोगे कमेंट करोगे तो उस पर भी एक वीडियो कर दूँगा छोटा सा कि किस फॉर्मूले के तहर्मालाईजेशन कैसे होगा और आपकी बार सब कुछ परसेंटाइल पर होगा ये ध्यान रखियेगा परसेंट का कोई खेल नहीं होगा सब कुछ परसेंटाइल पर होगा तो इतने नमबर इस जोन में इस category wise अगर आप के आते हैं थोड़े बहुत कम जादा हो सकते हैं मैं बोल रहा हूं expected है तो आप अपने selection को sure shot 100% मान के चलिएगा ठीक है जैन बाबाय टेक केर